हेलो फ्रेंस मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है फ्रेंस आज हम सीखेंगे यह डिजाइन इस डिजाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में अपलाई कर सकते हैं लेजी चैन्स या छोटे बच्चों के सटर में भी आप इसमें डाल सकते हो इस तरह से बनके आता है आये सीखते हैं यहां पर थोड़ी सी मैंने पट्टी डाले वी है एक शिलाई सीधी और एक शिलाई उल्टा बना रखा है अब हम डिजाइन शुरू करते हैं एक फंदा हम सीधा बनाएंगे और साथ फंदे उल्टे एक फंदा सीधा बनाना है और साथ फंदे उल्टे एक दो तीन चार पांच छै साथ एक दो तीन चार पांच छै साथ फंदे उल्टे एक फंदा हम बिना उन्हें निकालेंगे पिर साथ फंदे उल्टा एक दो तीन चार पांच छे साथ फंदा उल्टा फंदा आगे की तरब लेके एक फंदा सीधा साथ फंदा उल्टा एक दो तीन चार पांच छे साथ एक फंदा सीधा साइट वाला फंदा है उल्टी सिलाई में यह हमारी पहली सिलाई है बैक साइट में हम इन साथ फंदे को सीधा सीधा बनाएंगे और जो एक फंदा है इसको हम उल्टा गना लेंगे यह दोसी सिलाई साथ फंदे सीधे एक दो तेन चार पांच छे साथ फंदा सीधा एक फंदा उल्टा एक फंदा उल्टा साथ फंदे सीधे इसी तरह सो यह वाली सिलाई हम कंप्लेट करेंगे साथ फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा एक दो तीन चार पांच छे साथ एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा साथ सोरी साथ फंदे सीधे एक फंदा साइड वाला इसको हम उल्टा बना लेंगे यह दो सिलाई हम बना चुके हैं अब तीसरी सिलाई तीन फंदा उल्टा एक फंदा सीधा यह हमारी तीसरी सिलाई है तीन फंदा उल्टा इस फंदे को बिना बुने निकाल लेंगे तीन फंदा सीधा ने सोरी उल्टा और एक फंदा सीधा एक दो इसको भी रहागों उतार लेंगे एक दो दो, तीन, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा, तीसी सिलाई, चौथी सिलाई, एक फंदा उल्टा, टीन फंदा सीधा, चौथी सिलाई में, टीन फंदे सीधे, और एक फंदे उल्टा, उल्टा को हम उल्टा उल्टाई करके बना लेंगे जो आगे से हमने बीना बुने निकाला था उसको भी हम बैक सेर्ष टे उल्टाई बून लेंगे तेन बंदा सीधा किया सुटरहां चाई उल्टाई एपन दाईगा लेँदे उते हिजट ऊनुम से जल्टाई चार चार सलय बनाएंगे इसको इसको दो सलय हमारी बन चुकी है दो सलय हम इसको और बढ़ा लेंगे भंदा आगे की तरफ इसको भीना बुली निकालना है एक दो तीन एक पंदा शीत जिएता एक दो तीन इसको बीना बुली निकालना तीन पंदा शीता उल्टा एक पंदा शीता एक फंदा सीधा बैक साइट में भी करेंगे तीन सीधा और एक उल्टा करके कम्टिट कर लेंगे इस चौटी चलाई है तीन सीधा एक पंदा उल्टा तीन सीधा एक पंदा उल्टा इसी तरह से हम इस लाईवी कम्प्लीट कर लेंगे लेगे रेंगे कर दिन फंद्र शीर उल्टे ने स्वरी एक फंद्र हमने उल्टा बनाना है फंद्र आगे की तरव लेकर यहां एक दूदी चार श्लाइध नीचे दो इधर छोड़ना हमने उससे पहले हमने चार श्लाइध इस तरह श्लेना है फिर फंदा अपनी तरव लिया एक फंदा उल्टा उल्टा इसी तरफ यहां हम भीज का सेंटर वाला है इसमें भी हम धागा ऐसी तरव लेंगे इसको भी उल्टा बनाया है फंदा आगे की तरव इसको उल्टा एक बार फिर लिया इसी तरव हम 5 बार लेंगे इसको फंदा आगे के तरह हम एक उल्टा पांस भां लेना है इसको ऐसी तरह ब की उल्टाइ बनाया इसको हम बिना वने निकालेंगे एप फंदा उल्टा फंदा पिछे के तरह फिर यहां सेंटर शेकण में नीचे श्लाइप के इस तरहा है एक फंदा उल्टा एक बार दो पांस बार लेना है इसको फंदा उल्टा तीन बार ले लिया फंदा आगे के तरफ उल्टा किया यह हम चार बार एक पांचवा ले लिया इसको फंदा उल्टा आदिया एक फंदा उल्टा इसको हम पिना बने निकाल लेंगे एक फंदा उल्टा यह पिर हम पांच बार लेंगे इसको एक बार उल्टा बनाया फंदा आगे की तरफ दो बार फंदा फिर अपनी तरफ लेके उल्टा बनाया फंदा पीछी की तरफ लेके फिर एक बार और फिर इसको भी सेंटर वाले को भी उल्टा बना देंगे एक बार और लेके एक फंदा ओल्टा फास बार बनाना है एक दो यह चार एक बक्रणुआ फंदा आगे की तरफ लेके इसी पॉइंट से हमने पांच बार फंदै उठाने है बीच में एक उल्टा बनाना है ये एक फंदा उल्टा इसको भी उल्टा बना लेंगे साइट वाला फंदा को हम सीधाई बनाएंगे इस्टा से बन के आए गए हे उल्टी सलाय में एक फंदा उल्टा और एक फंदा हम सीधा बनाएंगे और इसको इस तरफ से दो-दो करके दो-दो-दो इस तरफ से इसको घटा लेंगे हम सीदा मैं दो दो करके इसको घटा लेंगे जो हमने बडा रखे थी फंदे इसको हम बैखक सैस से घटा लेंगे शैस्टायट में एक फंदा और ये पांस फंदे वापस साथ फंदे हमारे वीच में हो जाएएगे इसको साध़ बना लेंगे इनको घटा लेंगे जो फंदे हमने बड़ा नीचे चे उठा रखे थे उसको हम एके करके इसको घटा देंगे दो तीन चार पांच एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा और इसको हम पांच जो बड़ा रखे थे इसको एक एक करके घटा लेंगे दो इकटे धा लेंगे यह अमाला डीजैन त्यार हो गया इस तरह से बन गाता फ्रेंड्स अब इसके बाद दूसरा डिजैन भानेंगे हम दूसरा डिजैन ना बनाके पैटन यहीं शुरू हो गया लेकिन हम इस डिजैन नहीं बनाएंगे जोड़ देंगे यहां फिर हम एक सीधा और सात फंदे उल्टे एक स्ीधा हम सात फंदे उल्टे करके बनाएं पर गजा हम हम पोरल बनाएं utter gw Als इस तरह से बनाने से बहुत ही खोफ़सद उभर के आता है आप किसी भी प्रोजेक्ट में इसको अप्लाई कर सकते हैं इस तरह से बनके आता है थैंक यू फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ